The alchemy of finance. दोस्तों, आप stock market में नए हो या पुराने हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपने कहीं ना कहीं george soros का नाम तो सुना ही होगा। जी हां, अभी इस बंदे की नेटवर्थ 800 करोड़ यूएस डॉलर्स के आसपास है। अरे ये वही बंदा है जिसने एक बार तो बैंक ऑफ इंग्लैंड को बेच दिया था। अरे मजाक नहीं कर रहा हूं, वैसे बेचा तो नहीं था, लेकिन हां उसकी वजह से बैंक ऑफ इंग्लैंड बैंकरप्ट जरूर हो गया था। पर हां, उसके बारे में हम बाद में किसी और वीडियो में बात करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए ध्रुनल मेहता, आपका दोस्त, आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है The Financial Advisor, और मेरा गोल है सिंपल, आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ। आज हम बात करने वाले हैं george soros की book the alchemy of finance में बताई गई टॉप फाइव टिप्स के बारे में, जिसने stock market और इन्वेंट्री का गेम ही चेंज कर दिया है। Number one, natural science versus social science. मैं जानता हूं कि अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यार science का stock market से क्या लेना देना है यार, कैसी बातें कर रहे हो। वेल, जब मैंने इसको पढ़ा तब मेरे दिमाग में भी यही सवाल आया था, पर यकीन मानिए दोस्तों, science का stock market से काफी कुछ लेना देना है। सबसे पहले नेचुरल science को समझते हैं। अगर स्कूल में आपको science में अच्छे मार्क्स नहीं आते थे तो घबराइए नहीं, मैं आपको सब कुछ बिल्कुल इजी तरीके से समझाने वाला हूं। मान लीजिए कि आप एक साइंटिस्ट हैं और आप इस चीज पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि एक खास किस्म का बलून कितनी तेजी से ऊपर जा सकता है। अब क्योंकि आप साइंटिस्ट हैं तो आपको काफी सारे छोटे-मोटे फैक्ट्स और जरूरी चीजें तो पता ही होंगी, जैसे कि बलून कितना बड़ा है, उसका वजन क्या है, उसमें कौन सी गैस भरी है, उसका शेप उड़ने के लिए सही है या नहीं, या वातावरण में हवा किस दिशा में है, वगैरह वगैरह वगैरह। अब इन सब फैक्ट्स की वजह से आप ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि बलून कितनी तेजी से ऊपर जाएगा और कितना ऊपर जाएगा, है ना। ये है नेचुरल science. अब सोशल science समझते हैं। मान लीजिए कि आप एक हेज फंड मैनेजर हैं और आपको यह लगता है कि आने वाले साल में बीएसई कितनी तेजी से ऊपर जाएगा। अब क्योंकि आप एक हेज फंड मैनेजर हैं तो आपको बाजार का हाल, financial fact, GDP growth rate और इंटरनेशनल मार्केट की उठापटक के बारे में पता होना ही चाहिए। इसके अलावा आपके पास फाइनेंस में मास्टर और पीएचडी की भी डिग्री है, लेकिन फिर भी आप पूरी तरह से एक्यूरेट प्रेडिक्शन नहीं कर सकते। यह होता है सोशल science. अब बात आती है कि george soros इन दोनों का कंपैरिजन करके हमें क्या समझाना चाहते हैं। एक्चुअली दोस्तों, george soros हमें दोनों के बीच का डिफरेंस समझाना चाह रहे हैं। अगर नेचुरल science की बात करें तो बलून को ऊपर ले जाने के लिए जो एलिमेंट काम करता है वो खुद सोच के अपने आप को चेंज या कंट्रोल नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल, बलून खुद ये नहीं सोच सकता कि मेरे अंदर हीलियम गैस है, इसीलिए मुझे ऊपर जाना है, आसमान साफ है तो मैं काम करता हूं, कुछ देर के लिए ऊपर घूम आता हूं, है ना? ऐसा नहीं होता। ऐसी बातें बलून नहीं सोच सकता जिससे कि अल्टीमेट रिजल्ट वो आए जो साइंटिस्ट ने प्रेडिक्ट किया है। लेकिन उससे उल्टा अगर सोशल science की बात करें तो सारी चीजें ह्यूमन बिहेवियर पर डिपेंडेंट होती हैं, इसीलिए वहां एक्यूरेट रिजल्ट आना बहुत मुश्किल है। Number two, using a faulty model is more dangerous than using no model at all. इस बात को समझने के लिए george soros ने बहुत गहराई से मार्केट और बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के बिजनेस मॉडल को एनालाइज करके अपना व्यू रखा है। george soros के हिसाब से सोशल science किसी भी देश की इकोनॉमी एंड फाइनेंशियल स्टेटस को काफी अफेक्ट करती है। इन चीजों से डील करने के लिए इकोनॉमिस्ट ने अपने मॉडल्स में कुछ एजम्पशंस डाले हैं। हालांकि उनके एजम्पशंस रियल वर्ल्ड में ऐसे काम नहीं करते जैसे दो गुना दो यानी चार। इस बात को थोड़ा और सिंपल तरीके से समझने के लिए soros ने एक एग्जाम्पल दिया है। soros कहते हैं कि अगर एक ट्रायंगल 180 डिग्री का ना हो तो एक साइंटिस्ट को एरर दिखेगा, जबकि एक इकोनॉमिस्ट को इस बात से ज्यादा फर्क ही नहीं पड़ेगा। और ऐसे ही एरर का रिजल्ट आता है फाइनेंशियल क्राइसिस। इसीलिए george soros कहते हैं कि using a faulty model is more dangerous than using no model at all. Number three, reflexivity. Reflexivity का सिद्धांत बड़ा सिंपल है। लाइफ में हुई किसी घटना की वजह से हमारा एक बिलीफ सिस्टम बनता है और उसी बिलीफ सिस्टम की वजह से लाइफ में फिर से कोई घटना होती है। टेक्निकल भाषा में इसे कहा जाता है फीडबैक लूप, और यह साइकोलॉजी stock market में परफेक्टली काम करती है। किसी कंपनी का अच्छा फीडबैक इन्वेस्टर्स को इन्वेस्टमेंट के लिए मोटिवेट करता है, और जब मार्केट में ज्यादा लोग किसी कंपनी में invest करने के लिए दौड़े चले जाते हैं तब उस कंपनी में इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट बढ़ने लग जाता है। अपनी बुक में soros दूसरा एग्जाम्पल देते हैं economy and government regulatory agencies का। जब इकोनॉमी में कोई चेंज आता है तो गवर्नमेंट की ये रेगुलेटरी एजेंसीज टैक्स इंक्रीज या डिक्रीज करती हैं, जिसका असर देश की बड़ी-बड़ी कंपनियों पर पड़ता है और वो कंपनियां ऐसे एक्शंस लेती हैं जिससे फिर से इकोनॉमी में चेंजेस आते हैं। अगर एक लाइन में कहें तो हम क्या हैं और इसे लेके हम अपने बारे में क्या सोचते हैं, ये भी एक रिफ्लेक्सिव प्रोसेस है। अगर आप सोचते हैं कि आप आत्मविश्वास से भरपूर इंसान हैं तो आप ऐसे ही एक्ट करते हैं, और ये देख के आपके आसपास जो लोग होते हैं वो आपको खुद से ज्यादा वैल्यू देते हैं और इसी से आपका बिलीफ और स्ट्रांग होता है। george soros इस प्रोसेस को कहते हैं reflexivity. Number four, the boom bust model. Supply and demand stock market का एक फंडामेंटल और बेसिक कॉन्सेप्ट है। सिंपल है, है ना?
जब किसी चीज का प्रोडक्शन ग्राफ ऊपर जाता है तो इसका मतलब है कि मार्केट में सप्लाई बढ़ने वाली है और प्राइस नीचे गिरता है। जबकि इसका बिल्कुल उल्टा, जब सप्लाई कम हो जाती है एंड डिमांड बढ़ती है तो लोग उस चीज के दो गुने पैसे देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। लेकिन जब सप्लाई और डिमांड का ग्राफ एक ही जगह पे आके ठहर जाता है तो उसे कहते हैं बैलेंस करना। फाइनेंशियल भाषा में इसे कहते हैं इक्विलिब्रियम। लेकिन सोरोस इस कॉन्सेप्ट को नहीं मानते। उनका कहना है कि प्राइस मूवमेंट असल में बूम बस्ट लॉ को फॉलो करता है। किसी भी कंपनी के शेयर प्राइस मार्केट में होने वाले मूवमेंट की वजह से पहले ऊपर जाते हैं। जब बड़े इन्वेस्टर्स को लगता है कि एक स्पेसिफिक कंपनी के शेयर प्राइस उसकी एक्चुअल वैल्यू से काफी ज्यादा हाई है तो वो लोग अपने शेयर्स बेचना शुरू कर देते हैं या फिर शॉर्ट सेलिंग शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से प्राइस या तो एक्चुअल मार्केट प्राइस लेवल के आसपास आ जाते हैं या फिर उससे भी ज्यादा नीचे चले जाते हैं। और जब शेयर प्राइस एक्चुअल प्राइस से ज्यादा नीचे चले जाते हैं तो फिर से बड़े इन्वेस्टर्स बाय करना शुरू कर देते हैं। यानी कि सोरोस कहते हैं कि शेयर प्राइस कभी भी इक्विलिब्रियम लेवल पर नहीं रुकते और बूम बस्ट लॉ की वजह से यह प्रोसेस चलता रहता है। Number five, the stock market is a laboratory for testing hypothesis. George Soros stock market की दुनिया में खुद को एक साइंटिस्ट नहीं बल्कि एल्केमिस्ट मानते हैं, क्योंकि साइंटिस्ट सिर्फ एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट को जानना चाहते हैं, जबकि एल्केमिस्ट चीजों को अपने हिसाब से बदलने में लगा होता है। उनका मानना है कि वो stock market में आने वाले चेंजेस के बारे में प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन उन्हें यह अच्छे से पता है कि मार्केट में होने वाले चेंजेस से प्रॉफिट कैसे कमाएं। जॉर्ज सोरोस की फिलोसॉफी से एक बात बिल्कुल क्लियर है कि वो किसी स्पेसिफिक रूल को फॉलो नहीं करते। उनकी फिलोसॉफी के हिसाब से मार्केट में चेंजेस आते रहते हैं और इसीलिए कोई इन्वेस्टर मार्केट को ठीक से प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। शायद यही वजह है कि जब दूसरे इन्वेस्टर्स अपनी मिस्टेक्स की वजह से मार्केट में अपना पैसा गवा देते हैं, उसी वक्त जॉर्ज सोरोस अच्छा खासा प्रॉफिट बना लेते हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि जॉर्ज सोरोस इन्वेस्टमेंट की दुनिया के किंग हैं। जी हाँ, और उनको चेकमेट करना ना रे बाबा ना, बहुत मुश्किल, अरे मैं कहता हूं नामुमकिन है यार। आपको मार्केट में बहुत सी किताब देखने को मिल जाएंगी दोस्तों, पर अगर आपको investing कैसे करनी चाहिए और investing के वक्त क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए उसके बारे में जानना है तो आपको ये वाली बुक पढ़नी चाहिए। stock market इन्वेस्टमेंट थोड़ा हो या ज्यादा हो, आपको नॉलेज पूरी होनी चाहिए और नॉलेज ही सबसे ज्यादा जरूरी है। और आपको तो पता ही है कि आधा अधूरा ज्ञान हमेशा भारी पड़ता है, यानी कि आधा अधूरा ज्ञान जहर समान। तो अगर आपको और डिटेल्ड नॉलेज चाहिए तो ये बुक जरूर पढ़िए और कम रिस्क के साथ ज्यादा पैसे कमाइए ना। इस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और जरूर परचेज करिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में और भी ज्यादा जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिए।